Hello, welcome to Pratham IAS। तो इस पार्टिकुलर वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि क्या 2000 रुपये की जो नोट है आपको, जी हाँ मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, 2000 रुपये की जो नोट है, क्या गवर्नमेंट इसे फेज आउट कर सकती है। अभी हाल ही में जो है आपको बीजेपी के एक मेंबर है, एमपी है आपको राज्यसभा में, सुशील मोदी जी, उन्होंने ऐसा क्वेश्चन पूछा है, ठीक है। तो इस पार्टिकुलर वीडियो में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे कि एक्चुअली में वो पूछ क्यों ऐसा रहे हैं और आरटीआई के हवाले से रिजर्व बैंक ने क्या जवाब दिया है 2000 रुपये नोट के प्रिंटिंग या उसके कंसर्न से रिलेटेड, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम फेज बाय फेज यहाँ पे देखेंगे कि एक्चुअली में उन्होंने कोशिश क्या की है क्वेश्चन रेज करने के लिए। बट मैं आपसे एक एमसीक्यू पूछूंगा। एमसीक्यू है कि आरबीआई ने सेटअप किया था एक पैनल किस चीज़ के लिए, कि असेसमेंट या रेजोल्यूशन ऑफ स्ट्रेस्ड लोन, ठीक है। तो आपको बताना है कि उस पैनल के चेयरमैन कौन थे, हमें कमेंट में बताइए, हम इसका आंसर आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, क्वेश्चन है यहाँ पे, उन्होंने ड्यूरिंग जीरो आवर पूछा था कि phase out two thousand rupees notes, ऐसा सुशील मोदी जी जो है उन्होंने डिमांड किया राज, राज्यसभा में। तो इनके हिसाब से कुछ क्वेश्चन इन्होंने पूछा। इन्होंने बोला कि भाई देखो, गवर्नमेंट से, खुद अपने गवर्नमेंट से इन्होंने पूछा कि जो पिंक कलर की 2000 रुपये की नोट है, जी हाँ, हमारी जो 2000 रुपये की जो नोट है ना, उसे हम महात्मा गांधी सीरीज नोट्स बोलते हैं। Because आप हाल ही में देखे थे कि बहुत सारे ऐसे लोग थे, वो बोल रहे थे कि आप क्या करो, एक नई श्रेणी जो है ना नोट्स की चालू करो, ठीक है। और उस पर बाकायदा गवर्नमेंट ने बताया भी था कि अभी या आरबीआई कि अभी कोई ऐसा प्लान नहीं है किसी नए सीरीज़ की चालू करने की। तो उन्होंने बोला कि भाई ये जो 2000 की नोट्स है ना, ये ग्रेजुअली जो है आपको फेज आउट करना चाहिए, क्योंकि लोग अब जो है ना होर्डिंग कर रहे हैं ब्लैक मनी के फॉर्म में 2000 रुपये के नोट को। और ये सब सारी चीज़ें उन्होंने जीरो आवर सबमिशन जो राजस्थान राज्यसभा में है उस टाइम पे पूछा। हालांकि इसके कॉन्टेस्ट में जो है ना आपको गवर्नमेंट ने, आपको अपोजिशन के जो मेंबर हैं शशि थरूर जी, उन्होंने बोला कि भाई ये जो हार्ड एक तरीके से जो वर्क किया गया था लोगों के द्वारा ड्यूरिंग प्रॉब्लम जो फेस किया गया था demonetisation के टाइम पे लोगों के द्वारा, तो वो सारी चीज़ें कहीं ना कहीं अब वेन में जाती हुई दिखती है। और ये जीरो आवर क्या होता है, तो देखिए जीरो आवर जो है ना एक तरीके से जो हमारी क्वेश्चंस our होती है उससे थोड़ी आप बोल सकते हो स्ट्रिक्टली कम होती है, क्योंकि क्वेश्चंस our ये हमारे एक तरीके से बोल सकते हैं थोड़ा स्ट्रिक्ट ज़्यादा होता है। क्योंकि हुआ एक्चुअली में क्या था कि जो जीरो आवर होता है ये हमारी इंडियन पार्लियामेंट्री इनोवेशन है, ये कोई हमारे रूल बुक में लिखा हुआ चीज़ नहीं है।
क्योंकि पहले ये कॉन्सेप्ट क्या किया गया था कि इंडियन पार्लियामेंट में शुरू में जब लंच वन पीएम के आसपास होती थी तो उसके बाद लोग बहुत कम आते थे, तो उस बगल को कि लोग क्वेश्चन पूछ ले तो लास्ट के जो एक बजे से पहले बारह बजे दोपहर से लेकर कर एक बजे तक एमपी ने सोचा कि क्यों ना हम एक दूसरे को हेल्प करें यहाँ पे एक, एक क्वेश्चन रेज करने के लिए, तो इसलिए जो आपको जीरो आवर स्टार्ट किया गया था। तो याद रखिएगा कि ये जो चीज़ें हैं ना वो नेशनल इम्पोर्टेंट और जो कॉन्स्टिट्यूएंसी से रिलेटेड मेंबर्स को राइट मिलना चाहिए क्वेश्चंस पूछने का पार्लियामेंट में, उसके लिए ये एक इंडियन पार्लियामेंट्री इनोवेशन था। फिर और, और ये चीज़ें जो है ना गवर्नमेंट से सुशील मोदी जी ने पूछा कि government has to clarify on this adding the कि रिजर्व बैंक अगर स्टॉप कर चुका है प्रिंटिंग करना 2000 की नोट तीन साल पहले, तो क्यों नहीं हम इसको फेज आउट कर रहे हैं। फिर उन्होंने ये बोला कि भाई देखो ये जो 2000 की नोट है वो इंट्रोड्यूस कब की गई थी, तो आपको पता होगा 8 नवंबर 2016 जब भारतीय इतिहास में पहली बार डीमोनेटाइजेशन हुआ था, notebandi हुआ था, उस टाइम पे गवर्नमेंट ने क्या किया था कि महात्मा गांधी सीरीज़ की जो 500 और 1000 रुपये की करेंसी थी उन्होंने फेज आउट कर दिया था, कम्प्लीटली लीगल टेंडर से हटा दिया था और उन्होंने बोला था कि हम ये सारी चीज़ें ब्लैक मनी और टेररिज्म से लड़ने के लिए कर रहे हैं। ये सबसे बड़ी क्लेम थी कि ब्लैक मनी और टेररिज्म से लड़ने के लिए कर रहे हैं। हालांकि आरबीआई जो है ना इस चीज़ के बारे में वो मना भी कर रहे थे क्योंकि जो कैश की क्रंच होगी, देखो हमारी कंट्री जो है ना छोटे लघु कुटीर उद्योग से चलने वाले लोग हैं, जहाँ पे जहाँ पे क्या होती है आपको कि कैश की बहुत ज़्यादा डिमांड होती है, सभी को डिजिटल ट्रांजैक्शन उतना अच्छे से बिफोर 2016 जो है ना लोग उतने अवेयर नहीं थे। तो ये कि हालांकि ऐसा कुछ हुआ, आप देखो भीम के यूज में ट्रेमेंडस इंक्रीमेंट देखने को मिला। हालांकि UPI को लेकर के अभी कंसर्न आ भी रहा है कि जैसे हाल ही में मैं एक रिपोर्ट पढ़ रहा था कि एक्सिस बैंक के जो सीईओ हैं वो बोल रहे हैं कि भाई बैंक के पास इतनी पैसा ही नहीं है कि वो UPI को बिल्डअप करे हर एक बैंक। तो ये सारी कंसर्न अपने पास रखी है, लेकिन ये जो 2000 नोट ये आफ्टर डिमोनेटाइजेशन चला था और गवर्नमेंट ने मेन काम बोला था कि हम टेरर फंडिंग और जो हमारी ब्लैक मनी है उसको हम फेज आउट करना चाहते हैं। तो देखते हैं कि इस एक्चुअली आरबीआई ने इस आरटीआई के हवाले से आंसर क्या दिया है और वो कहना क्या चाह रहे हैं, ठीक है। तो देखिए आज पर दिस आरटीआई अगर देखिएगा तो आरबीआई ने कहा कि भाई देखो हम अभी तक जो है ना एक भी नोट प्रिंट नहीं किए हैं 2000 रुपये के डिनोमिनेशन का इन लास्ट टू ईयर। और उन्होंने ये भी बोला कि जो नंबर ऑफ 2000 नोट्स है सर्कुलेशन में वो धीरे धीरे ड्रास्टिकली कम हो रहा है। और देखिए कहीं ना कहीं ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी। मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ जो member of parliament Sushil Modi ji ने बताया। उन्होंने बोला कि भाई हम क्यों इतनी बड़ी डिनोमिनेशन की नोट्स रखते हैं, इवन दो इंडिया में जो यूथ है स्पेशली वो डिजिटल फॉर्म ऑफ ट्रांजैक्शन को बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रहे हैं। ठीक है, हम लोग भी कहीं जाते हैं छोटी छोटी चीज़ें खरीदते हैं तो बहुत कम ही कैश यूज करते हैं। वी विल ट्राई कि हमें अगर फ़ोन से पेमेंट हो जाए, किसी डिजिटल वैलेट से पेमेंट हो जाए तो we feel very you know safe, ऐसा लगता रहता है। और उन्होंने कुछ कंट्रीज जैसे यूएसए की बात की तो यूएसए में जो सबसे लार्जेस्ट डिनोमिनेशन की नोट्स है दैट इज़ हंड्रेड डॉलर। वही अगर चाइना के उन्होंने क्लेम किया तो उन्होंने बोला कि ये वहाँ हंड्रेड युआन्स की नोट्स चलती है। और इवन यूरोपीय यूनियन जिसके पास टू हंड्रेड स्टर्लिंग पाउंड की जो है ना सबसे मैक्सिमम करेंसी है, और उन्होंने 2018 में जो बड़ी नोट्स थी जैसे पाँच हज़ार, एक तरीके से पाँच सौ डॉलर की, उन्होंने फेज आउट कर दिया यूएसए ने। उसके बाद आपको 500 स्टर्लिंग की नोट्स थी। तो कहीं ना कहीं अगर डिजिटल ट्रांजैक्शन हो रहा है तो वहाँ पे इतनी बड़ी नोट्स की ज़रूरत नहीं होती है। और उन्होंने कुछ वर्स्ट इकोनॉमिक सिचुएशन से जूझ रहे कंपनी की बात की, क्योंकि बड़े नोट देखिए जब आप बड़े नोट लेते हो ना तो प्रॉब्लम आती है कि जो फिजिकल हैंड में मनी होती है उसकी वैल्यूएशन धीरे धीरे, इतनी बड़ी नोट की आपकी ज़रूरत क्यों पड़ रही है? कहीं ना कहीं आपको ऐसा होता होगा कि आपकी करेंसी की वैल्यू कम है इसलिए आपको डिनोमिनेशन ज़्यादा चाहिए। तो ये चीज़ें जो है आपको उन्होंने बताया कि देखो पाकिस्तान में पाँच हज़ार रुपये के नोट चलते हैं, श्रीलंका की उन्होंने तो बोला कि देखो जितनी वर्स्ट इकोनॉमी वाली कंट्री उसके पास बड़े बड़े नोट्स होते हैं और ये चीज़ें हमें फेज आउट अब करनी चाहिए। तो आरटीआई ये भी बोला कि ट्रेंड जो है ना वो सजेस्ट कर रहा है कि conscious decision has been made to bring down the share of 2000 notes in circulation, और ऐसा among all the members of the RBI जितने भी ऑफिशियल्स हैं उनके दिमाग में ऐसा चल रहा है। यहाँ तक कि अगर आप डेटा देखोगे तो जो हमारी भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण है, जी हाँ, हमारे भारतीय रिजर्व बैंक के अंतर्गत जो प्रिंटिंग वाली सिचुएशन है वो दो जगह है, एक नासिक और एक जगह और है। आप हमें कमेंट में बताइए कि वो कहाँ पे, जहाँ पे ये प्रिंटिंग होती है। उनके हिसाब से 2000 की नोट जो है ना, जब 2016-17 में notebandi के बाद प्रिंट हुआ था, वो था आपको पैंतीस हज़ार पैंतीस सौ बयालीस point nine nine one million piece of R S two thousand rupee, जो फाइनेंशियल ईयर 2017-18 में डाउन होकर के 111 मिलियन के आसपास आ गया, और वही ड्रास्टिकली 2018-19 में 46 मिलियन के आसपास नोट्स आ गए। तो कहीं ना कहीं हमें देखने को मिल रहा है कि ये धीरे धीरे कम हो रही है और वो सारी चीज़ें इस ट्रेंड्स को सजेस्ट कर रही है जो ऑफिशियल्स मानते हैं कि अब इसे फेज आउट करना चाहिए क्योंकि लोग इसको यूज़ नहीं कर रहे हैं।
वहीं अगर आप देखोगे तो इसके अगेंस्ट में जो होर्डिंग है इसकी बढ़ रही है। जैसा आरबीआई का कहना है कि जो फेक नोट 2000 की आई थी 2016 के टाइम में सीजमेंट हुआ था 2272 नोट्स 2000 के, वहीं 2017 में इसकी इंक्रीमेंट हो गई 74,898 और वही 2019 में ये इक्यानवे हज़ार के आसपास आ गई। तो एक तरीके से कहीं ना कहीं, और 2020 में तो हद ही हो गया, अढ़ाई लाख फेक नोट 2000 रुपये का है। तो कहीं ना कहीं अब जो है ना रिजर्व बैंक को ये सता रहा है कि क्यों ना एक तरीके से जो होर्डिंग और अब ब्लैक मनी के फॉर्म में जो फेक करेंसी कॉन्टरफिट मनी आ रही है यहाँ पे, वो अब बढ़ रही है, तो हम थोड़ा इसे एक तरीके से एब्सोलेट कर ही दें, क्योंकि अपनी लोग तो इसको यूज कर नहीं रहे हैं और जो भी कर रहे हैं वो बड़े-बड़े फॉर्म में कर रहे हैं। तो आप वहाँ पर डिजिटल ट्रांजैक्शन की तरफ भी मूव कर सकते हो through their your bank account या बैंक में जा कर के ही, क्योंकि आजकल सभी के पास लगभग में अकाउंट्स आ गई हैं। तो ये सारी चीज़ें वो बता रहे हैं कि हम 2020 से एक भी जो है ना नोट्स नहीं यहाँ पे, और ये सारी चीज़ें आप बाकायदा देख सकते हो, ठीक है। तो ये सब जो है ना एक तरीके से कहीं ना कहीं सजेस्ट कर रहा है कि बिल्कुल गवर्नमेंट के हिसाब से क्या होगा वो तो आने वाला समय में बताएगा, लेकिन जो आपको आरबीआई के हिसाब से उन्होंने अपनी प्रिंटिंग रोक चुकी है, ठीक है। तो अब हम आपसे पूछते हैं कि आप क्या सोचते हैं, क्या 2000 की नोट्स आपके हिसाब से जो रेगुलेशन में है क्या उसको सर्कुलेट करना चाहिए, प्रिंटिंग करना चाहिए? बताइए आप हमें कमेंट में कि आपका क्या मानना है। चलते हैं हम लोग अपने एमसीक्यू की तरफ। तो हमने आपसे पूछा था कि जो आरबीआई ने सेटअप किया था panel for stress loan resolution norms, इनके चेयरमैन कौन थे? तो आपने नाम सुना होगा के वी कामत कमेटी। जी हाँ, के वी कामत ये पहले आईसी आईसीआई बैंक के सीईओ हुआ करते थे। तो स्ट्रेस्ड लोन जो हमारी एनपीएज है उसको अच्छे से रिजोल्यूशन करने के लिए आरबीआई ने 2020 में इस कमेटी की गठन की थी। उम्मीद करते हैं सेशन बहुत अच्छा लगा होगा, और अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों को रिकमेंड कीजिए। Thank you so much for watching this video.